नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 7 वसंत का पाठ भोर और बरखा इसका मैं MCQ पढ़ाने जा रही हूँ, क्योंकि बच्चों इस बार आप लोगों को MCQ एग्जाम में पूछे जाएंगे। और इससे पहले मैं Class 7 वसंत के बहुत सारे चैप्टर का MCQ मैं बना चुकी हूँ। Full explanation, summary, question answer भी बहुत ही आसान रूप में मैं पढ़ाई हूँ और हिंदी व्याकरण भी। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे भोर और बरखा का MCQ। गोपियों के हाथों के कंगनों की झनकार से पता चलता है कि वे दही बिलो रही है और तुम्हारे लिए मनभावन मक्खन निकाल रही हैं। प्रिय कृष्ण देखो, तुम्हें जगाने के लिए द्वार पर सभी देव और मानव जन खड़े हैं जो तुम्हारे दर्शन की प्रतीक्षा कर रहे हैं। तुम्हारे सखा ग्वाल बाल जोर जोर से तुम्हारी जय जयकार कर रहे हैं। गौओं के रखवाले कृष्ण माखन और रोटी हाथ में लिए हुए तुम्हें साथ ले जाने को आतुर हैं। मीरा जी कहती हैं कि मेरे तो प्रभु गिरधर नागर हैं, अर्थात पर्वत को धारण करने वाले हैं, अपनी शरण में आने वाले प्रत्येक का उद्धार कर देते हैं। तो अब इसके तहत देखिए कितने MCQ बनेंगे। पहला प्रश्न है, इस पद्यांश के रचयिता कौन है? क महादेवी वर्मा, ख मीरा वर्मा, मीरा बाई, ग सुभद्रा कुमारी चौहान, घ कोई अन्य। तो इस पद्यांश की रचयिता कौन है? इसका उत्तर है ख मीराबाई। दूसरा प्रश्न है, पद्यांश में किस समय की बात कही गई है? क भोर के समय की, ख दोपहर के समय की, ग शाम के समय की, घ रात के समय की। तो पद्यांश में किस समय की बात कही गई है? इसका उत्तर है क भोर के समय की। तीसरा प्रश्न है, मीरा कृष्ण को क्यों उठाना चाहती है? क भोर का समय हो गया है, ख ग्वाल बाल उनका इंतजार कर रहे हैं, ग गोपियों कृष्ण के लिए ताजा मक्खन निकाल रही है, घ दिए गए सभी। तो मीरा कृष्ण को क्यों उठाना चाहती है? इसका उत्तर है क ख ग, यानी तीनों सही है। जैसे कि भोर का समय हो गया है, ये भी सही है। ख ग्वाल बाल उनका इंतजार कर रहे हैं, ये भी सही है। और ग गोपियां कृष्ण के लिए ताजा मक्खन निकाल रही हैं। तो दिए गए सारे ऑप्शन जो हैं सही हैं, तो घ सही होगा। और चौथा प्रश्न है, कृष्ण को जगाने हेतु द्वार पर कौन खड़ा है? क सारे ग्वाल बाल, ख देव और दानव, ग सारी गोपियां, घ नंद बाबा। तो उत्तर है ख देव और दानव, यानी कृष्ण को जगाने के हेतु द्वार पर देव और दानव दोनों खड़े हैं। पांचवा प्रश्न है, ग्वाल बालों के हाथ में क्या था? क माखन, ख रोटी, ग माखन रोटी और घ दूध दही। तो ग्वाल बालों के हाथ में क्या था? इसका उत्तर है ग माखन रोटी। अब आगे दूसरे पैराग्राफ में क्या दिया गया है? इसमें ये कहा गया है जैसे कि बरसे बदरिया सावन की, सावन की मन भावन की, सावन में उमग्यो मेरो मनवा, भनक सुने हरि आवन की, उमर घुमर चहुदिस से आया दामिनी दम के झर लावन की, नन्ही नन्ही बूंद मेहा बरसे शीतल पवन सुहावन की, मीरा के प्रभु गिरधर नागर आनंद मंगल गावन की। तो मीराबाई की ये भजन है और इसका व्याख्या इस तरह है, यानी इसमें इस तरह का अर्थ दिया गया है कि इस पद में मीरा ने प्रकृति चित्रण करते हुए वर्षा का वर्णन किया है। वे कहती हैं कि सावन के महीने में मनभावन वर्षा हो रही है। सावन के आते ही मन में उमंग जाग उठती है। उसे श्री कृष्ण के आने की भनक लग जाती है कि वे आने वाले हैं। बादल उमर घुमर कर चारों दिशाओं में फैल जाते हैं। बिजली चमकने लगती है, वर्षा की झड़ी लग जाती है। वर्षा की नन्ही नन्ही बूंदें बरस रही है। पवन भी शीतल और सुहावनी लग रही है। इस प्रकार वर्षा ऋतु का मनोहारी दृश्य प्रस्तुत किया गया है। मीरा के प्रभु तो श्री कृष्ण हैं। वे बादलों के आने के माध्यम से कृष्ण के आने की खुशी में मंगल गीत गाना चाहती है। तो ये इन पैराग्राफ के तहत देखिए बच्चों कितने सारे MCQ बनेंगे। अब है कि मीरा को किसके आने की भनक लग गई है? क वर्षा के आने की, ख कृष्ण के आने की। तो मीरा को किसके आने की भनक लग गई है? इसका उत्तर है ख कृष्ण के आने की भनक लग गई है। और दूसरा है, दूसरा पद्यांश में है, पद्यांश में किस ऋतु का वर्णन है? दूसरा है क शीत, ख ग्रीष्म, ग वर्षा, घ वसंत। तो पद्यांश में किस ऋतु का वर्णन किया गया है? तो इसका उत्तर है ग वर्षा ऋतु का वर्णन किया गया है। तीसरा प्रश्न है, वर्षा ऋतु का कैसा दृश्य प्रस्तुत है? यानी वर्षा ऋतु हो रही है उसमें कैसा दृश्य प्रस्तुत है? क बिजली चमक रही है, ख नन्ही नन्ही बूंदें बरस रही है, ग शीतल सुहावनी हवा चल रही है, घ दिए गए सभी। तो वर्षा ऋतु का कैसा दृश्य प्रस्तुत किया गया है? तो इसमें ये सब दृश्य है, जैसे कि क में है कि वर्षा ऋतु जब हो रही है तो बिजली चमक रही है, ख नन्ही नन्ही बूंदें बरस रही है और ग शीतल सुहावनी हवा चल रही है। तो इसका उत्तर है घ दिए गए सभी ऑप्शन सही हैं, तो घ उत्तर सही होगा। चौथा प्रश्न है, मीरा कृष्ण के आने, आने की आहट पाकर क्या करती है? क भक्ति में लीन हो जाती है, ख पूरा मार्ग सजाती है, ग मंगल गीत गाती है, घ इंतजार में व्याकुल रहती है। तो मीरा कृष्ण के आने की आहट पाकर क्या करती है?
इसका उत्तर है ग, मंगल गीत गाती है। पांचवा प्रश्न है, गिरधर नागर से कृष्ण का कौन सा स्वरूप प्रकट होता है? क, दूध दही खाने वाले, ख, बांसुरी बजाने वाले, ग, गोवर्धन पर्वत अपनी उंगली पर उठाने वाले, घ, महाभारत में कृष्ण का सारथी बनने का। तो गिरधर नागर से कृष्ण का कौन सा स्वरूप प्रकट होता है? इसका उत्तर है ग, गोवर्धन पर्वत अपनी उंगली पर उठाने वाले। तो ये था बच्चों MCQ और इसमें कुछ शॉर्ट प्रश्न भी पढ़ लेते हैं। पहला प्रश्न है, बंसी वारे ललना मोरे प्यारे लाल जी कहते हुए यशोदा किसे जगाने का प्रयास करती है और वे कौन कौन सी बातें कहती है? उत्तर, बंसी वाले ललना मोरे प्यारे व लाल जी कहते हुए यशोदा श्री कृष्ण को जगाने का प्रयास कर रही है। वह उनसे कहती है कि मेरे लाल उठो, निद्रा त्याग दो, रात बीत गई और प्रातः का समय हो गया है। सभी घरों के दरवाजे खुल गए हैं, गोपियां दही बिलो रही हैं और तुम्हारे खाने के लिए मनभावन मक्खन निकाल रही हैं। तुम्हें जगाने के लिए द्वार पर सभी देव और मानवजन खड़े हैं जो तुम्हारे दर्शनों की प्रतीक्षा कर रहे हैं। तुम्हारे सखा तुम्हारी जय जयकार कर रहे हैं। ओ गौओं के रखवाले कृष्ण, वे हाथ में मक्खन और रोटी लेकर गायें चराने के लिए तुम्हें साथ ले जाने को आतुर हैं, तो जल्दी उठ जाओ। दूसरा प्रश्न है, नीचे दी गई पंक्ति का आशय अपने शब्दों में लिखिए। माखन रोटी हाथ में लिन्ही गौवन के रखवाले। तो इसका उत्तर है, गौओं की रखवाली करने वाले तुम्हारे सखा ग्वाल वालों के हाथ में रोटी और मक्खन लिया हुआ है और गौएं चरवाने जाने के लिए तुम्हारे इंतजार में खड़े हैं। तीसरा प्रश्न है, पढ़े हुए पद के आधार पर ब्रज की भोर का वर्णन कीजिए। उत्तर, ब्रज में भोर होते ही ग्वालने घर घर में दही बिलोने लगती हैं, उनकी चूड़ियों की मधुर झनकार वातावरण में गूंजने लगती है। घर घर में मंगलाचार होता है। ग्वाल बाल गौओं को चराने के लिए वन में जाने को तैयारी करते हैं। और चौथा प्रश्न है, मीरा को सावन मनभावन क्यों लगता है? उत्तर, मीरा को सावन मनभावन लगने लगता है क्योंकि सावन के आते ही उसे श्री कृष्ण के आने की भनक हो गई है। और पांचवा प्रश्न है, पाठ के आधार पर सावन की विशेषताएं लिखिए। उत्तर, सावन के आते ही बादल उमड़ घुमड़ कर चारों दिशाओं में फैल जाते हैं, बिजली चमकने लगती है, वर्षा की झड़ी लग जाती है, वर्षा की नन्ही नन्ही बूंदें बरसती है, पवन भी शीतल और सुहावनी लगती है। तो बच्चों, इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों, आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।